नमस्कार बच्चो बच्चो केमेस्ट्री लेसन नमबर टू एसीड बेस एन साल्ट्स में आज हमारा जो फोकस रहेगा वो स्ट्रेंथ आफ एसीड पर रहेगा यानि एसीड की स्ट्रेंथ हम कैसे पता करते हैं कि वो उसके अंदर हाइडोजन आयन कंसेंट्रेशन ज्यादा है या कम है एक महान वैज्ञानिक हुए है सोरेंसन तो सोरेंसन ने एक स्केल डिराइब किया और उस स्केल का नाम रखा पी एच स्केल जैसे हम आमोमन रूप में एक स्केल यूज करते हैं और उस स्केल में ग्रेजुएशन्स होते हैं और उन ग्रेजुएशन्स को देखकर हम पता लगा ले ते हैं कि एक संतीमीटर है दो संतीमीटर है या कितने संतीमीटर की मेजरमेंट है यह हमें स्केल से पता लग जाता है ऐसे ही सोरेंसन ने अपना एक scale derive किया और उस scale से उन्होंने pH value दी तो उस scale का नाम pH है 0 से शुरू होता है और mid में 7 आता है और 7 के वाद last आता है 14 यानि 0 to 7 एक slab बना slab 1 एक slab बना और फिर 7 to 14 एक slab बना तो जो 0 to 7 वाला slab है वह acidic नेचर को शो करता है यानि जिसकी 0 pH होगी वह acidic होगा और 7 तक acidic count किया जाता है 7 जो है वो neutral होता है neutral और 7 से 14 तक basic या alkaline nature होती है solution की तो बच्चों हम आपको इसी को explain कर रहे है जिरो से लेकर तीन तक 0, 1, 2, 3 strong acids होते हैं जिसकी pH वैल्यू जिरो होगी strongest acids 1, 2, 3 और 4, 5, 6 वाले weak acids होते हैं ऐसे ही 7 वाला neutral होता है और 7 के आगे हम बढ़ते हैं 8, 9, 10 यह weak bases होते हैं 11, 12, 13 और 14 pH वाले यह होते हैं stronger यानि strong basicity रखने वाले अगर हम 14 pH की बात करें तो 14 pH जो है वो strongest acid होता है यानि यहाँ पर एक equation निकल कर आई कि pH is inversely proportional to hydrogen ion concentration यानि pH जो है वो hydrogen ion concentration के inversely proportional है इसको समझ लीजिए कोई अगर बहुत ज्यादा strong acid है माल लिए कोई 0 pH वाला acid है तो उसके अंदर hydrogen ion की concentration बहुत ज्यादा होगी चुकि उसकी pH value कम है माल लिए pH 14 वाला कोई substance है तो उसमें hydrogen ion की concentration बहुत कम होगी तो यहां पर pH is inversely proportional to hydrogen ion concentration यानि बेसिक solutions है हाइड्रोकसाइड आयन ओएच माइनस एडिक सलूशन है हाइड्रोजन आयन या हाइड्रोजन एक्वस आयन तो इस तरीके से हम solution की strength का पता लगा सकते हैं कि वो solution neutral है solution basic है या acidic है बच्चो इसके अलावा color भी मिलते हैं pH strip बनाए गई उस pH strip में indicators लगाएगे यूनिवर्सल और जैसे ही उस pH को किसी solution में डाला जाता रखा जाता है कुछ drop solution की तो वो color change करती है अगर red color की है तो समझ लीजेगा acid है green अगर color उसका change जाता है तो वो neutral है और blue और blueish की तरफ जाती है तो वो basic solution है जो strongest base होता है वो violet color का माना जाता है और जो strongest acid होता है वो dark red color का माना जाता है तो इस तरहिके से आप लोगों ने आज जाना strength of acids what is pH pH एक वार फिर repeat करता हूँ it is the potence of hydrogen hydrogen ion की concentration किसी solution में पी एच कहलाती है मुझे उम्मीद है पीएच टॉपिक पर आपको जानकारी मिली होगी थैंक यू अगले वीडियो में फिर हम आप से मिलेंगे तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखें झाल झाल झाल